तो आप देख सकते हैं एक तरह से पूरी लेन के अंदर सारे रोल्स मिलते हैं तो आज हम जो ट्राइ करेंगे रोल्स आज हम चुरंगी लेन पर करेंगे और देख सकते हैं इनकी वराइटी हैं चिकन अफदानी रोल्स हैं पनीर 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 रोल सब्सक्राइणों ह् gonna sense, wie yourself looks vampire? अम पूरी गली धे है he하면 rollz के लिए ये फेमस है, raps के लिए फेमस है। यह जो है यह काफी पुरानी शॉप है काफी भीड़ लगती है यह g sogen up here weekdays में औरцы औरूनों टाइew अगे है यह जो गली आ रही है यह बिल्कुल city hospital के तरफ से इस तरफ आ रही है और right hand side पे आपको यह सारी shops दिखेंगे तो हमारे साथ है मनोज कुमार जी जो इस shop को देखते हैं यहां पर, overall operations देखते हैं, कितना टाइम हो गया इस दुकान को यहां पर? 2009 में आपने उपन करी थी और अर्मोस 10 यह होच चुके हैं, right? और क्या speciality है मतलब, सिर्फ रोल्स रखते हैं कि और भी तंदूरी मोमोस होगे रहे हैं, चिकन टिका की क्लेप, चिकन मलाई टिका, तंदूरी रोस्ट वगे रहे साहे होते हैं, अच्छा तंदूरी मोमोस भी ए प्रिपार और सिर्फ एं और भी और सिर्फ यहां थी यह cómoन्टिटील और सिकन पर जाएं प्रहिग झीप चिकन हागे मैं, प्राइस चिली चिकन रोल में जाता है और ऐसा ही आप देख सकते हैं यह पनीर है और यह बीच वाला किया लग रहा है यह बटर चिकन रोल जाते हैं कि आप बटर चिकन रोल गंदर बटर चिकन का थोड़ा चिकन जाएगा और ग्रेवी जाती है राइट अच्छ अच्छ देखें किस ह और ये में कुछ मिक्स वेजिटेबल है, बहुत अच्छी लग रही है, आप देखिए किसे आपसे इन्होंने प्रिपेर करके रखी हुई है, और ये आलू का रोल, आलू भी लोग लेते हैं, राइट, बहुत बहुत लग रहा है, और ये इनकी बैक किछन है, आप देखिए, यहां पर ये पेड़े बनाए जा रहे हैं इसके, क्या कॉंपोजिशन क्या रहता है, इसका मैदा रहता है, कि क्या है, कितना मैदा होता है, कितना आटा भी होता है, इसमें एट किलो मैदा होता है, तुगर होता है, अच्छा, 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 ये देखें क और यह किस चीज का बन रहा है? यह मैले है उनके टिये बन रहा है रोज के लिए है जो भी हम सिंगल एक डबल चिकन के लिए है ठीक जिसका कार और यहां पर कुछ मुझे लग रहा है तंदूरी आइटम चल रही है चिकन टिकका को रोज किया जा रहा है और दिकांगे हमें वहाओ बहुत आंप्टिंग लग रहा है यह एक प्लेट का है क्या कोस्ता है तो फिप्टी एक प्लेट के नदर है बहुत बिए है यह देखिए और भी और क्या अंदर यह तिकका और लगे हों है चिकन टिकका हो एग है यह है इसических आपक करनद रख रहे हैं ये देख़ी, आप मतना है, अंब हैं वझ फ्रिपरेशन के लिए और वम्लाइ कम वजो 2019 कुंट सेफ़ी। और यह सब्सियां कट रही है यह स्टाफ के लिए और हमारे ये शेम बताएंगे कि कैसे मनाते हैं प्रपरेशन कहां पे ये देखें अब हमने क्या ओर्डर किया सर्थ सिंगल एक सिंगल चिकन की प्रिपरेशन चल रही है देख सकते हैं आप इन्होंने किस हजाब से गलफ्स पहने हुए अपने हाथों में तो अच्छे से फेलाया जा रहा है और यह किस टाइल से देखिया तबे पर गया यह और शुंदर लगा है अच्छे से ज्यादा इसको पिलाया जा रहा है मैं इस तरफ अच्छे से देखिये इसमें हलका सा वाइल डाला जा रहा है और एक जाएगा पहले तो बेसिकली एक रोल के अदर एक पहले लगाया जाएगा जिसमें इसको उपर इसकी लेयर बन जाएगी है और स्टाइल देखिये इनका कितना एकदम प्रोफिजेंटली खटा-खट मज़दार बना रहे हैं यह देखिया हुए अब क्या बताना चाहरें यह दो नहीं रहे हैं अब देख सकते हैं कि अब आप देख सकते हैं यह बताना जाएंगे देखिया है किस हिसाथ से फ्रेश वेजिटेबल को यूज किया जा रहा है अब कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है ओयल पर भी आप देख सकते हैं फॉर्चुन सोया है यूज किया जा रहा है और क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है आपने देखा ही है कि अब आपका मतलब आपका मतलब कि इतना ताइम कुई भी चीज यहां पर टिकती नहीं है फटा फट बन जाती है और यह दिखिए यह हमारे एक रोज एक लग गया इस पर अब इस पर इस पर फिलिंग जाना बाकी है यह देखते हैं आप जो केचप अगेरे भी होते हैं हमारे यह तो केचप है तो बिखिल टॉप्सकी है चिली सॉस है यह हमारे टॉप्सकी यूज होती है अच्छा मतलब बढ़िया आप एक सिंगल रिकन चोट बन रहा है और जो दूसरा हमने चूज किया है यह क्या जा रहा है इसके अंदर अजी तंदूरी डिलाइट बहुत बढ़िया और यह जो दूसरा है यह पटर चिकन का है इसमें तंदूरी सॉस जा रही है बहुत ही टेंटिंग लग रहा है और अनियन जा रहे हैं थोड़ा सा निम्बू जा रहा है और मसाला क्या मसाला है यह चाट मसाला है साथ में टॉप्स में थोड़ी चिली सॉस है जो यह देखें किसे लाप से उची मिन्टों में यह रोल तयार है और यह देखें साइज देखें आप बहुत ही अमेजिंग साइज है इसका और यह देखें हमारा बटर चिकन रोल तयार है बहुत अच्छी कॉंटिटी लग रही है जहां से मैं देख पा रहा हूँ और हम खा के बताएंगे आपको की कैसा लगता है रेड़ी अरा सिंगल एक सिंगल चिकन रेड़ी है रोल बहुत ही बड़िया टेस्ट आया मैं को जबसे घर में चिकन की ख्रेवी बनती है या हलका सरसूखा चिकन होता है बिल्कुल अमेजिंग बोई टेस्ट शटल सा टेस्ट है बिल्कुल की ज़्यादा इसमें मिर्ची नहीं है ना मसाले है आप देखिए काफी थिक है काफी कॉंटिटी अच्छी है मैं एक जाओंगा कि एक लोग एक बंदे के लिए बहुत ही अच्छी कॉंटिटी है इसमें पर गटापन है बहुत इसमेजिग लगए बताना चाहूंगा यह शॉप क्यारा बज़े सुबे ओपन होती है राद के ग्यारा बज़े तक चलती है और यह लोग स्वी किस्टुमेटो अप्पे है और बारा किरो मेटर की यह डिलिवडी करते है अदर बजक में वेड़े प्यो ब्हारी ने कोंसे रहा बहुत ने रह defens केर्ड पना चाहूंग् यह ज़्च है किर से लिदी है आपय है पिर सा जानग कि और इसा है, मैस ने रही सुझ के साँ get ग्याच ऑम impacto किया बफॉल अपिर स्बाइब लाग अपिर्ट लाग इवारर्ड लाग कि दैगी... एल्डड़ कर्या से आपिर क्या डे खाईब अखिती से आपिरोडों झरल्ड़ मुझा से शबूर्षाना मुझात fields दिर्ट संद्ड़य। थास्पर कुछिंटी और आपट डिंट। केढ़ बखली तेस केटः मेई पो ए ट्रित, और लिंट यथदे इस अ्यूल मेज़ को Winter तो यह वह बताना चाहूंगा इसकी कौन्टिटी है तो बहुत ही अडिवेट है इक बन्डे के लिए अगर आपको बूग लेगी हुई है और आपको अच्छा और टेक्स्थी कुछ पेस्ट करना चाहते हैं तो इस इस देप्लेस बटर चिकन रोल विच इस लाइख लग रहा है और जो इसका आउटर है ना काफी सॉफ लग रहा है मैं तो ऐसा रोल मैंने अभी तक नहीं खाया मैं यह कहना चाहूंगा बिलकुल बटर चिकन वादा आप परस्टाइड खारा हूं मैं तो प्राइज कलन का रहा रहा है विच प्वाद अभी अच्छे हैं और हम थो पहले जो ञोगा यह हमने पहले प्हले जो ट्राह की अहता सिंग रहे हम उक्यास का रुपीजिग कंश स्रीकर शे इसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा, उससे जएदा, मैं यह कहना चाहूंगा, कि जो आपको यहाँ quantity मिल रही है, जो quality मिल रही है, exceptional है, no comparisons at all, और यहाँ इस जगह में हम काफी टाइम से आते हैं, और जब भी आते हैं, it's a treat for us, we always enjoy this thing, so I would recommend you please come to शवरंगी नहीं, which is just behind city hospital, and please come here, enjoy this yummy roads, and in the evening they also have other varieties, अलग लग वराइटी सखे, तंदूरी मोमोद रखते हैं, चिकन टिक्का है, जरूर यहाँ पे आएंगे, ट्राय करिये, और enjoy please, और पीस वेडियो को शेर, लाइक, और मेरे चानल को सब्स्क्राइब करना ना भूलिए, बैन आइकन को प्रेस करेगे, and hope to see you soon, thank you, make sure.